और friends यहाँ पर मैंने एक चीज़ नोटिस किया जैसे कि मैं screen को यहाँ पर जोड से प्रेस कर रहा हूँ तो यह देखिए इस तरह से color यहाँ पर इस तरह से देखने के लिए मिल रहा है यहाँ आप देख सकते हैं Hello friends, welcome back to my channel और आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर रहा हूँ iPhone 7 Plus 128 GB variant और यहाँ पर आप उसका price देख सकते हैं 14,949 काफी अच्छे price पर मुझे मिल गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं extra cover की seal लगी हुई है और लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने iPhone 7 मंगाया था जिसमें मुझे दो major problem देखने के लिए मिली थी और वो मैंने फिलिपकार 2Good को वापस return कर दे था और उसके बदले मुझे refund मिलिया था मेरा पैसा और इससे पहले भी मैं एक extra cover से iPhone 6S order किया था और देखते हैं कि किस तरह की product quality देखने के लिए मिलेगी क्योंकि इसका grade quality है वो है very good जिसमें कि हमें कुछ scratch देखने के लिए मिल सकते हैं अब देखना यही है कि कितने scratch होंगे कितने dent होंगे तो चली जल्दी से unbox कर लेते हैं तो friends यहाँ पर इस तरह का box देखने के मिलेगा जैसे कि last time मैंने success पर order किया था और इसी तरह का box मुझे देखने के लिए मिला था यह आप देख सकते हैं और यहाँ पर आप देखिए इस तरह का box मिलेगा और यहाँ पर extra cover की seal दी गई है proper तो इसको जल्ली से open करके check करते हैं तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने silver color में order किया था और यहाँ पर हमें यह handset देखने के लिए मिलेगा यह warranty card जैसा कि आप फिलिप का two goods से भी अगर order करते हैं product तो भी आपको इसी तरह का warranty card देखने के लिए मिलेगा और extra cover ही उसमें one year की warranty प्रोवाइड करता है और यहाँ पर इस से मिजक्टर टूल मिल जाएगा देखने के लिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का adapter मिला है power adapter जैसा कि आप जानते है friends refurbished product में हमें हमेशा compatible data cable और compatible ही charger देखने के लिए मिलते हैं और कोई rare chances होते हैं कि किसी को original मिल जाता है जैसे कि आप यह देखिए यहाँ पर इस तरह की हमें lightning cable देखने के लिए मिलेगी और friends हम यहाँ पर geosim भी लगा के check करेंगे कि इसका internet और call हम वगर हम कर पाएंगे यह नहीं कर पाएंगे तो friends बात कर लेते हैं हैं handset की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं front के तरफ जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ मुझे कोई भी scratch देखने के लिए नहीं मिल रहा है display पूरी तरह से clean है और यहाँ पर अगर आप हलका सा देख रहे होंगे तो यहाँ पर हलका सा कुछ fingerprints के निसान है वह हम clean करके देख लेते हैं कि यह scratch है या फिर सिर्फ normally गंदा हो रहा है तो मैं इसको clean करके देख लेता हूँ तो yes वह पूरी तरह से clean हो चुका है तो front में कोई भी scratch नहीं है अब देख लेते हैं कि rear side में कोई scratch है या नहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर camera lens को देखिए आप यहाँ पर थोड़ सा scratch देखने के लिए मिल रहा है तो हम इसको एक बार clean करके देख लेते हैं अब lens के उपर कोई भी scratch नहीं है और friends मैंने जब यहाँ पर काफी बारी किसे जब lens को देखा शायद आप यह देख पार होंगे यह देखिए इस तरफ एक छोटा सा scratch देखने के लिए camera lens के उपर यह मैंने काफी clean किया था लेकिन यह मुझे पता चला कि यह scratch ही है और friends यहाँ पर मुझे एक dent देखने के मिला है यह देख सकते हैं आपको एक चीज और दिखाना चाहूँगा यह शायद हो सकता है कि जिस user ने पहले use किया होगा शायद उसने कोई cover use किया होगा back cover जिसमें की कुछ apple जैसी shape देखने क मिल रही है और friends जैसे कि यहाँ पर मैंने अपने mobile का torch on कर लिया अब आप यहाँ पर देख सकते हैं charging jack थोड़ा गंदा है अंदर की तरफ से यह देखिए यह देख सकते हैं आप यहाँ पर शायद आपको visible होगा यह देखिए और अगर मैं speaker vent की बात करूँ तो यहाँ पर speaker vent भी थोड़े से गंदे देखने के लिए मिल रहे हैं friends मैं mobile से recording कर रहा हूँ तो इसलिए मैं ज्यादा अच्छे से focus नहीं कर पा रहा हूँ but I hope इसकी आपको कुछ ना कुछ तो visible होगा तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है low battery तो मैं यहाँ पर इसके adapter को भी connect कर लेता हूँ ताकि यह बीच में problem ना create करें तो आगे मैं ज्यलिएस का initial setup complete कर लेता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने phone का complete setup कर लिया है और यहाँ पर मैं आपको इसके touch ID भी दिखा लेता हूँ एक बार यह देख सकते है touch ID properly working है और यहाँ पर आप इसका display यह देख सकते है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब last time मैंने iPhone 6S order किया था flip card 2 goods है तो उसके अंदर मुझे screen और body के अंदर कुछ gap देखने के लिए मिले थे तो मैं यहाँ पर check कर लेता हूँ यहाँ पर मैं इसको press करके देखूँगा कि display उन्होंने change किया है mobile open किया हुआ है बाकि हम 3U tool से भी देखेंगे अगर कोई part change है तो वह हमें उससे पता सल जाएगा और हम apple की website पे चेक करेंगे कि यह properly general product है या फिर fake है जैसा कि मैं इसको access करके देख रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यह भी properly working है और मुझे काफी अच्छा vibrate feedback मिल रहा है तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको setting के अंदर जाके दिखा देता हूँ जो हम सबसे ज्यादा check करते हैं वो है battery बैटरी का status check कर लेता है कि very good condition में हमें कितनी battery percentage देखने के लिए मिलेगा तो यहाँ पर आप देखिए तो बहुत अच्छी बात है कि मुझे यहाँ पर 100% battery capacity देखने के लिए मिल रहा है obviously इसका battery change होगा क्योंकि काफी पुराना handset है और आपने देखा होगा यहाँ पर 3% battery है और मैंने starting में 10% पर charger connect कर लिया था तो हम यह check कर लें थे कि यह properly charge हो रहा है नहीं हो रहा है यह हमें पता चल जाएगा वीडियो के end में about section के अंदर जाके आप यहाँ पर देख सकते है model number हमारा M से start हो रहा that means कि यह genuine product है और यहाँ पर आप देख सकते है तो software version हमें 15.3 देखने के लिए मिल रहा है और यह capacity आप यहाँ पर check कर सकते है 128 GB और आपको first boot up पर आपको 117.74 GB देखने के लिए मिल जाएगा और मैं एक बार software update पर click करके check कर लेता हूँ कि हमें क्या दिखाएगा तो यहाँ पर आप check कर सकते है 15.3.1 की update हमें देखने के लिए मिल रही है तो friends यहाँ पर हम इसका camera check करके देख लेते हैं एक बार मैं यहाँ पर जल्ली से एक photo यहाँ पर लेके देख लेता हूँ और यहाँ पर हम इस object का भी photo ले लेते हैं यह आप देख सकते हैं काफी अच्छी picture quality देखने के लिए मिल रही है और यहाँ पर आप देखिए मैंने जहाँ पर photo लिया था आप इसके text देख सकते हैं कितने clear और कितने crisp हैं तो camera में कोई issue नहीं है बाकी मैं next video upload करूँगा जिसके अंदर इसका separate camera और इसकी video samples मैं upload कर और camera setting के अंदर जाके देखेंगे guys तो यहाँ पर देख सकते है record video 1080p at 30 frame per second मैं यहाँ पर इसको 60 frame per second पर कर देता हूं और friends यह 4K 30 frame per second पर भी आप video shoot कर सकते हैं तो अभी फिलाल मैं यहाँ पर 60 frame per second HD में हम एक बार video इसका sample लेके देख लेते हैं किस तर की quality मिलेगी तो यहा चोटा सा video sample बना लेता हूं और यहाँ पर हम इसका एक बार autofocus भी check कर लेते हैं तो यह देख रहे हैं आप autofocus भी properly working है तो यहाँ पर आप इसका close look देख सकते है screen का यह देखिए यहाँ पर कुछ-कुछ black line आपको देखने के लिए मिल रही होगी यह देखिए maybe यह display change हो सक सकता है और friends यहाँ पर मैंने एक चीज़ notice किये जैसे कि मैं screen को यहाँ पर जोड से प्रेस कर रहा हूं तो यह देखिए इस तरह से color यहाँ पर इस तरह से देखने के लिए मिल रहा है यह आप देख सकते हैं तो obviously यह display maybe change हो सकता है और आप मुझे comment करके बताएगा कि क्या य या फिर नहीं कर पा रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जोकस ने signal detect कर लिया है तो यहाँ पर हम एक call करके देख लेता है तो calling वगरा support कर पा रहा है और यहाँ पर हम देख लेता है कि हम इसमें internet access कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे तो friends यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जोका internet on is time और मैंने wifi off किया हुआ है मैं आपको एक बार फिर से दिखा रहता हूं यह wifi off है और हम यहाँ पर जोका internet ही use कर रहे है यह देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक बार youtube open करके देखता हूं यह देखिए Jio का internet बहुत अच्छे सा है, यहाँ पर मैं access कर पारा हूँ यह आप देख सकते हैं और friends यहाँ पर हम इसका front camera चेक कर लेते हैं यह आप देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह front camera से photo लिया गया है यह देखिए यह देखिए थोड़ा सा फेड है फोटो लेकिन ठीक है मेबी कि वो काफी मैंने क्लोज रखा हुआ था कैमरे के पास बाकी फोटो और वीडियो के सेंपल्स के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूँँ अपने चैनल पर और एक हम हम BGMI का भी टेस्ट करेंगे इसके अंदर की किस तरह का हमें गेमपले परफोर्मेंस देखने के लिए मिलता है जिसके साथ साथ हम बैटरी परफोर्मेंस भी चेक कर लेंगे कि एक गेमपले पर कितना बैटरी परसंटेज ड्रोप होता है या फिर हमें किस तरह का बैटरी बै तो यह आप check कर सकते है iPhone 7 Plus और इसका जो valid purchase date यहाँ पर green tick show कर रहा that means कि यह valid mobile है और अगर नीचे देखेंगे तो technical support expired और repair and service coverage expired obviously because यह एक out of warranty product है और यह refurbished है तो friends यहाँ पर मैंने देखी है यह 3U tool से भी connect कर लिया है और यह मैंने PC के साथ connect कर रखा और यहाँ पर आप देख सकते है यह battery percentage 12% अभी charging है और जो इसके charge time है वो है zero time और friends आप इसका sale region check कर सकते है United Kingdom और friends यहाँ पर आप इसका verification report check कर सकते है दोनों side आप match कीजेगा अगर दोनों के serial number अगर same match होते है तो यह properly general product है यहाँ पर इसका मतलब है कि यहाँ पर इसका कोई भी part change नहीं है अगर कोई part change होता जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे battery में भी change obviously क्योंकि refurbished mobile है तो इसका battery change किया गया तब ही इसका battery percentage 100% show कर रहा है क्योंकि इससे पहले भी मैं कई सारे iPhone order कर चुका हूँ और refurbished quality में मैंने हमेशा super condition में ही लिया है लेकिन यह first time है मैंने very good condition में लिया है क्योंकि मेरा budget इतना ज़्यादा नहीं था कि मैं 18 या फिर 20,000 पे में super condition में ले पाऊं और यहाँ पर आपको 3 days का replacement policy मिलता है अगर आपके handset में कुछ भी problem आती है तो 3 दिन के अंदर आप अच्छे से testing कर लिजे अगर आपके phone में कुछ major issue होगा तो आप उसको replacement पे डाल सकते हैं वो आपको change करके दे देंगे तो friends अगर आपको कोई भी question है कोई भी query तो आप मुझे comment box में comment कर दीजेगा मैं उसका reply जरूर से दूँगा और मेरे पुराने handsets के सारे video link आपको video के description में मिल जाएंगे वहाँ पर जाके आप check कर सकते हैं तो friends अगर आपको मेरी video से थोड़ी सी help मिलती है एक like देकर जरूर जाएगा और मिलते किसी नहीं वीडियों बाई बाई टेक क्याएगा